हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टो आई यूट्यूब चैनल मम्मी जी का डियाईवाई इस फेस्टिव सीजन में चलिए हम कुछ नया और बजट फ्रेंडली सीखते हैं जो वीवर्स हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं वो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारा कोई भी वीडियो अप मिस न करें तो विटाउट फ़र्दर अडू सुरू करते हैं हमारा डियाईवाई इस प्यारे से दिया स्टैन को बनाने के लिए पहले हम लेंगे बहुत सारे दिये और उसको हम कलरफुल एक्रिलिक से पेंट कर लेंगे फ्रेंड्स आने वाले वीडियो में हम शेर करेंगे इन सारे डियाईवाईज को घर में कैसे सजाए तो आप सब हमसे जूडे रहिए अब हम इस कलरफुल दिये को गोल्डन एक्रिलिक पेंट से डिजाइन करेंगे आप अपने कला से इन दियों को मन चाहा डिजाइन दे सकते हैं यह देखिए हमारे सारे दिये तयार हो गए बेस के लिए हम घर पे पड़े विश्ट प्रड़क्स का इस्तमाल करेंगे और उसे कलरफुल पेपर से रैप कर लेंगे जो लोग हमारे ममी जी को जानते हैं उन्हें तो पता ही होगा कि हमारी ममी जी को ने ने डियाइवाई ट्राइ करने और घर को डेकॉरेट करने में कितना मज़ा आता है इस दिया स्टैंड में हम दो लेवल का बेस करेंगे जिसको आपस में सपोर्ट देने के लिए हम छोटे बड़े डियो कैप्स का यूज करेंगे जो कि हमारे घर में इजी ली अवेलेबल रहता है यहां पर अपने बेस के लिए हमने काड़बोर पर ग्लीटर पेपर और परल का यूज किया है अब हम इस बेस पर कुछ इस तरह से लेयर बनाएंगे यहां पर हमने जो कैप्स डिकोरेट किया है उसी को यूज कर रहे है यह देखिए हमारा प्यारा सा डबल लेयर स्टैन तयार है अब हम छोटा सा मिट्टी का कलर्स लेंगे जिसे एक्रिलिक पेंट से पेंट कर लेंगे और लेस से डेकोरेट कर लेंगे यह हमारा बॉटम बेस बनेगा यहां पर हमने कलश का इस्तमाल इसलिए किया है क्यूंकि यह सारे दियों का भार ले सके अब हम अपने सारे कलर्फूल डियों को अपने स्टैंड पर सजा लेंगे यह देखे हमारा खुपशूरत दिया स्टैंड तयार है देखे दोस्तों हमारा यह दिया स्टैंड कितना प्रीटी और ब्यूटिपुल लग रहा है चलिए अब सीखते हैं हमारा दूसरा डियाइवाई हमारा बहुत ही सिंपल प्रड़क्ट से हमने बनाया है इसे बनाने के लिए हम पहले बैंगल्स लेंगे और बैंगल्स को इस तरह से उल से रैप कर लेंगे दोस्तों यह बहुत ही सिंपल डिया स्टैंड है और इसे बनाने के लिए हमने बहुत ही कम प्रड़क्ट्स यूज़ किये हैं ओल से रैप करने के बार इन बैंगल्स को हम इस तरह से डेकॉरेट कर लेंगे पर्ल से और छोटे-छोटे फ्लार से देखिए इस तरह से हमने सारे बैंगल्स को डिफरेंट कलर ऊल से डेकॉरेट कर लिया है अब हम एक सीडी का बेस लेकर बैंगल्स को एक सिस्टेमेटिक अरेंजमेंट में स्टिक कर लेंगे हमने इस बैंगल्स को इस तरह से सीडी पर स्टिक कर लिया है आप चाहें तो कोई और भी डिजाइन दे सकते हैं यह देखिए हमारा थोता सा और प्यारा सा दिया स्टैंड तैयार हो गया दोस्तों इसे बनाने के लिए आपको मैक्स टू मैक्स सिर्फ फाइब मिंट्स लगते हैं और बर देखने में कितने प्यारे लगते हैं फ्रेंट्स यह डेकॉर आप जरूर ट्राइ करें और अपने घर को इस फेस्टिव सीजन पर सजाएं और हम हमें लाइक और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें कि धूले यह जाएं यह कर देखने कर दो आप जरूर लगते हैं और अलब कर दो हैं और आप जए हैं